नमस्कार, मैं हूं आपके साथ संध्या जोशी और आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत अभिनंदन करती हूं आपके अपने नक्षत्र निकेता में, presents by ABC channel, that is your Ajai Bhambi channel. इस चैनल में हम आपको बताएंगे कन्या राशि के जातकों के लिए कैसा रहेगा ये आने वाला पर्व, दिवाली का पर्व, क्योंकि हर कोई चाहता है कि हम ऊंचाइयों पर जाएं, हमारे जीवन में भी एक नया सवेरा हो। मन में ऐसे सवाल आते हैं कि हम कब सफल होंगे, व्यवसाय की स्थिति में कैसा रहेगा ये समय, साथ ही साथ आप एजुकेशन के क्षेत्र में कैसे आगे बढ़ सकते हैं, ये हम जानेंगे इस विशेष कार्यक्रम में। और यही सब बताने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं the world famous astrologer doctor Ajai Bhambi ji, जो कि एक सेलिब्रिटी कंसल्टेंट भी हैं, साथ ही साथ एक्यूरेट प्रेडिक्शंस भी देते हैं। तो उनका बिना देर करे स्वागत करते हैं। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका।
नमस्कार।
नमस्कार। कन्या राशि के जातकों के लिए कैसा रहेगा ये दिवाली का पर्व? क्या उनके जीवन में भी एक आएगा नया सवेरा? क्या उनके लिए आने वाला समय अच्छा रहेगा? ये जानते हैं हम। जी सर।
अधिकतर ग्रहों की स्थिति बहुत अच्छी है। जो राहु जो है आपकी राशि से 11th house में है, बहुत अच्छा है, और बृहस्पति भी तृतीय भाव में अच्छा है। शनि उतना अच्छा नहीं, लेकिन कुल मिला के बाकी जो ग्रह हैं बहुत अच्छे हैं। इसका मतलब यह हुआ कि इस दिवाली से लेकर अगली दिवाली तक का पीरियड अच्छा है। थोड़ा संघर्ष रहेगा, लेकिन ये संघर्ष आपको अच्छे परिणाम देगा। अगर संघर्ष फल जाए तो फिर आदमी को संघर्ष का गम नहीं होता।
तो संघर्ष जो है करने पड़ेंगे, क्योंकि ये समय तो अच्छा है, बट उसके लिए ज़रूरी है कि आप संघर्ष करें। संघर्ष करेंगे तो आप ज़रूर आगे बढ़ पाएंगे। 7 नवंबर को है दिवाली, तो 7 नवंबर से लेकर 31 दिसंबर तक क्या क्या बदलाव आने वाले हैं कन्या राशि के जातकों की कुंडली में और उनको किस किस तरह से सामना करना पड़ेगा। सबसे पहले बात करते हैं हम उन लोगों की जो पढ़ाई लिखाई करना चाहते हैं, जो आगे पढ़ना चाहते हैं, जो विदेश में सेटल डाउन होना चाहते हैं और इंजीनियरिंग से लेकर MBA, BTech हर तरह के कोर्स करना चाहते हैं, उनके लिए ये समय कैसा रहेगा? जी सर।
ये जो समय है कम्युनिकेशन के लिए बहुत अच्छा है। और जो विद्यार्थी हैं या जो एजुकेशन में आगे जाना चाहते हैं वो अपनी जो कम्युनिकेशन स्किल है उसको बढ़ाएं, उस पर काम करें। और जिन लोगों से मिलना जुलना आवश्यक है, जिस तरह के नोट एक्सचेंज करते हैं या जो भी आपको ज्ञान प्राप्त करने के जो भी आपके सोर्सेज हैं, उन रिसोर्सेज को खंगालने का प्रयास करेंगे तो आपको जो आप चाहते हैं उस लक्ष्य को प्राप्त करने में आसानी हो जाएगी।
जी।
तो कहने का तात्पर्य यह हुआ कि अपनी कम्युनिकेशन स्किल के बिना पर आप अपने को आगे बढ़ा सकते हैं और जो भी आपका <clears throat> गंतव्य है उस गंतव्य तक आप पहुंच सकते हैं।
तो कम्युनिकेशन स्किल्स जो हैं आपको अब अपने स्ट्रॉन्ग करने पड़ेंगे। साथ ही साथ अगर आप कम्युनिकेटिव होंगे, इंटेलिजेंट होंगे, इंटेलेक्चुअल होंगे, तो कहीं ना कहीं आप जो है इस फील्ड में आगे बढ़ पाएंगे, कोऑर्डिनेट कर पाएंगे और आगे कदम से कदम मिलाते चले जाएंगे। जनवरी से लेकर मार्च तक का समय कैसा रहेगा उन लोगों के लिए जो कहीं ना कहीं पॉलिटिकल फील्ड में जाना चाहते हैं, सोशल वर्क से जुड़े हुए हैं, NGO से जुड़े हुए हैं और कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ भावनाएं लिए आगे बढ़ना चाहते हैं, उनके लिए कैसा रहेगा प्रभाव?
ये कुल मिला के ग्रह स्थिति अच्छी है और जिन लोगों का आपने नाम लिया जो पॉलिटिक्स में है या जो लोग सोशल वर्क में हैं या जो लोग जनता से जुड़े हैं या और जो भी NGOs वगैरह हैं, उनके लिए बहुत अच्छा समय है और आप अपने को इस्टेब्लिश कर पाएंगे।
जी जी, NGOs करें
और इस फील्ड में आप कम्युनिकेशन जो है ये आपका कीवर्ड है, पहले भी बोला था, हर किसी के लिए है, हर राशि के, आपकी राशि तो वही है, किसी क्षेत्र से आप जुड़े हों तो कम्युनिकेशन स्किल को आप बढ़ाइए, लोगों से कम्युनिकेट करिए।
जी।
और संवाद जो है, संवाद रास्ते खोलता है, वाद विवाद रास्ते बंद करता है और संवाद रास्ते खोलता है। तो अपने संवाद का जो चैनल है उसको अगर आप ऑन रखेंगे तो आपको जो भी आप कार्य करते हैं उसमें आपको बहुत अच्छी सफलता मिलेगी।
तो घूम फिर के एक ही बात है कि कन्या राशि के जातकों को अपने कम्युनिकेशन स्किल्स स्ट्रॉन्ग करने पड़ेंगे, आप लोगों को बातचीत करनी पड़ेगी और जो चीज़ें हैं आपके ये इंटेलेक्चुअल करने के बाद ही आप अपने लक्ष्य को प्राप्त कर पाएंगे। मार्च से लेकर अगस्त तक का समय कैसा रहेगा उन लोगों के लिए जो कि कहीं ना कहीं अपने बिजनेस में आगे बढ़ना चाहते हैं, पैसा चाहते हैं, उन्हें धन की हानि हो रही है, कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स आ रही हैं और समय रहते हुए कहीं अपने डिस्प्यूट्स हो रहे हैं बिजनेस की वजह से, व्यवसाय के क्षेत्र में कैसा रहेगा समय, आइए जानते हैं। जी सर।
इस दौरान में क्या होगा, अप्रैल के आसपास, एक्चुअली मार्च के एंड में राहु जो है आपकी राशि से दसवें स्थान में आएगा और यह बहुत अच्छा रहेगा।
जी,
और इसकी यहाँ आने से आपके जो बिज़नेस के जो भी एरियाज़ हैं उसमें आपको बहुत सहूलियत होगी, नए काम कर सकते हैं, नए लोगों से मुलाकात होगी और वर्तमान कामों में भी आपको आगे बढ़ने के मौके मिलेंगे और आप अपना प्रोजेक्शन बढ़िया कर पाएंगे, नए लोगों से मिल पाएंगे। और अगर देश विदेश से आपका लेना देना है तो वहाँ भी आपको बहुत अच्छी सफलता मिलेगी। जो पहले अवरोध आ रहे थे उसमें भी अब राहत दिखने दिखने लगेगी।
क्या बात है। तो आपको जो है प्रोजेक्शन अच्छा करना पड़ेगा, आपको जो है काम जो आपको बताया गया उन पे आपको ध्यान देना पड़ेगा। प्रोजेक्शन अच्छा होना चाहिए, काम अच्छा होना चाहिए और आपके पास देश विदेश से भी जो है ऑफर्स आ सकते हैं, आगे बढ़ने की उम्मीदें हैं। अगस्त से लेके अगली दिवाली यानी कि 2019 की दिवाली कैसी रहेगी उन लोगों के लिए जो कि क्रिएटिव फील्ड के, क्रिएटिव माइंड के लोग हैं, जो फैशन डिज़ाइनिंग करना चाहते हैं, फुटवेयर डिज़ाइनर बनना चाहते हैं, चाहे फिल्म मेकिंग करना चाहते हैं या मीडिया पर्सन हो, स्पोर्ट पर्सन हो, उनके लिए कैसा रहेगा समय?
कन्या राशि जो है इसका स्वामी बुध है और बुध का जो मतलब है उस बुध संवाद का ग्रह है, कम्युनिकेशन का ग्रह है।
जी
और ये जो आपने एरिया बताया इनका संबंध भी कम्युनिकेशन से है, लोगों से मिलने जुलने से है या अपनी अभिव्यक्ति से, एक्सप्रेशन से है।
जी।
तो आपके एक्सप्रेशन को बढ़िया कीजिएगा, अपनी स्किल को या क्राफ्ट को जितना आप जितना तराशेंगे उतना ही आपको सफलता मिलेगी। और अगली दिवाली इस दिवाली से बेहतर होगी। एक्चुअली एक नई यात्रा पर आप निकले हैं इस दिवाली से लेकर अगली दिवाली तक, उसमें आपको बहुत अच्छी सफलता मिलेगी और आप बहुत आगे बढ़ेंगे और मन भी काफ़ी अच्छा रहेगा। आर्थिक दृष्टि से स्थितियां बहुत अच्छी होने वाली हैं।
तो आपने सुना कि ये दिवाली तो जो होगी कहीं ना कहीं आपके लिए अच्छी होगी, साथ ही साथ आने वाली दिवाली जो है आपके लिए बहुत अच्छी साबित हो सकती है। बस ज़रूरी आप अपने कम्युनिकेशन स्किल्स को स्ट्रॉन्ग करें। बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका यहाँ आने के लिए।
तो कन्या राशि के जातकों के बारे में आपको बताया कि किस तरीके से इस प्रभाव रहेगा दिवाली का आप लोगों पर। आप अपने जीवन में जो है आने वाली दिवाली आपके लिए बहुत ही अच्छी हो सकती है। बात करेंगे हम अगली राशि के बारे में, बट उसके लिए आपको जुड़े रहना होगा हमारे साथ, यानी कि आपके अपने Ajai Bhambi चैनल के साथ। इसके लिए जुड़े, सब्सक्राइब करें, शेयर मत करना भूलिएगा, साथ ही साथ लाइक भी ज़रूर करें। बने रहे हमारे साथ और तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।
एस्ट्रोलॉजी की सटीक जानकारी के लिए विश्वविख्यात एस्ट्रोलॉजर Ajai Bhambi के YouTube channel ABC channel को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें। लेटेस्ट अपडेट के लिए बेल के बटन पर जरूर क्लिक करें।